Hello everyone, welcome to Teachers Adda247 channel. My name is Anshika Pandey and I welcome all of you आज के सेशन में जहां हम करने वाले हैं क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स। तो आपको पता है रोज़ शाम को पाँच बजे होती है ईवीएस की क्लास यहाँ teachers adda के चैनल पर, और आपको मैं पढ़ाती हूँ ईवीएस। तो कल हमने किया था आ, हाँ हाँ जी सर, ठीक है। सो yes, तो हमने जो है वो किया था ईवीएस का, कल कुछ क्वेश्चंस किए थे हमने ईवीएस के। आज हम जो है वो एक थ्योरी पढ़ने वाले हैं जो कि होने वाला है ऑन क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स, यानी कि जानवरों को हम कि, किस तरह से बांटते हैं, ग्रुप करते हैं, कौन-कौन से पैरामीटर्स यूज़ करते हैं, कौन-कौन से जो हैं वो क्लासिफिकेशन के पैरामीटर्स हैं जिनके बेसिस पर उनको क्लासीफाई किया जाता है, अलग-अलग ग्रुप्स में बांटा जाता है एनिमल्स को, वो आज हम पढ़ेंगे। तो सभी बच्चे जो हैं वो ऑनलाइन आ जाएं, लाइव आ जाएं, अपने अपने अफर्मेशंस दे दो, कमेंट कर दो और फिर जो है हम क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। Yes, so everybody please come online, please come live, join the class. और आज हम करने वाले हैं ईवीएस की बात, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स से करेंगे शुरुआत। काफ़ी अच्छा राइम बन गया। तो यस, सभी लोग जो हो वो ऑनलाइन आ जाओ। Hello Sapna, very good evening to you. Yes, good evening. तो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव क्लास होने वाली है आज की। थ्योरी पढ़ने वाले हैं हम क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स, किस तरह से एनिमल्स को क्या बोला जाता है, कैसे क्लासिफाई किया जाता है, वो सब कुछ आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं। तो सभी बच्चे जो हैं वो ऑनलाइन आ जाओ and yes, also like the session, share it with all your friends जिन्हें भी टीचिंग एग्जाम्स क्वालिफाई करना है। ईवीएस आपको पता है काफ़ी ज़्यादा जो है वो, अ, वेटेज होता है ईवीएस का, और इसके लिए पेपर वन के लिए जो ईवीएस आपको पढ़ना है वो मैं आपको यहाँ पर पढ़ाती हूँ रोज़ शाम को पाँच बजे। So yes everybody please come online और आप जो है वो सेशन को शेयर कर दो, लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and will start the class now. चलो आ जाएगा जी दिसंबर अटेम्प्ट का, आप जो है वो वेट करो, ठीक है। यस, गुड इवनिंग अजीम। चलो फिर जो है वो हम क्लास को स्टार्ट कर दी। हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी, क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। काफ़ी बच्चे जो है वो ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं। तो, um, यस।
तो देखो भाई, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स जो होता है, पहले हम देखते हैं कशेरुक स्तंभ की उपस्थिति के आधार पर जानवरों का वर्गीकरण, यानी कि classification on the basis of presence of vertebral column. जो आपका वर्टिब्रल कॉलम होता है उसके बेसिस पर क्लासिफिकेशन किया जाता है एनिमल्स का दो भागों में। एक होते हैं, वेरी गुड इवनिंग, एक होते हैं नॉन वर्टिब्रेट्स और दूसरे होते हैं आपके वर्टिब्रेट्स, ठीक है। यानी कि एक होते हैं आपके गैर कशेरुकी और एक होते हैं आपके कशेरुकी, ठीक है। तो आपके जो गैर कशेरुकी होते हैं उनमें क्या होता है, रीढ़ की हड्डी की अनुपस्थिति होती है, ठीक है। यानी कि जो वर्टिब्रल कॉलम होता है, वर्टिब्रेट्स होते हैं, या फिर जो बैकबोन होता है आपका, जो स्पाइनल कॉर्ड होता है पूरा, उसको वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं, ठीक है। वो जब एब्सेंट होता है तो आप उनको क्या कहते हो, नॉन वर्टिब्रेट्स कहते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें तो जितने भी इंसेक्ट होते हैं आपके, क्रैब्स होते हैं, स्नेल है, स्टारफिश है, ये सारे जो है वो इनवर्टिब्रेट्स होते हैं, ठीक है। देखो तो कीड़े, केकड़े, घोंगे, तारा मछली, ये सारे जो हैं वो कैसे होते हैं आपके, वो होते हैं आपके नॉन वर्टिब्रेट्स, ठीक है। हाँ जी, ओके, ठीक है। उसके बाद आते हैं आपके वर्टिब्रेट्स। वर्टिब्रेट्स में क्या होता है, क्योंकि इनका नाम वर्टिब्रेट्स है, इसका मतलब हुआ कि इनके पास वर्टिब्रल कॉलम जो है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है। यानी कि जो बैकबोन होती है, जो वर्टिब्रीज होती है, आपको पता है वर्टिब्रीज क्या होती हैं, वर्टिब्रीज होती हैं आपके सेट ऑफ बोन्स। जो आपके सेट ऑफ बोन्स होते हैं वो मिला करके पूरा एक वर्टिब्रल कॉलम बनाती है, ठीक है। तो उसके बेसिस पर जो है आप एनिमल्स को क्लासिफाई करते हो as non vertebrates and as vertebrates, ठीक है। तो वर्टिब्रेट्स क्या होते हैं, जिनके पास बैकबोन होता है। मैमल्स हो गए आपके, बर्ड्स हो गए, फिश हो गई, रेप्टाइल्स हो गए और एम्फीबियंस जो हैं वो आपके वर्टिब्रीज होते हैं, यानी कि वर्टिब्रेट्स होते हैं। इनके पास एक प्रॉपर वर्टिब्रल कॉलम होता है, बैकबोन होती है, रीढ़ की हड्डी जो है वो मौजूद होती है, ठीक है। यस, तो ये हो गए आपके जो है कशेरुकी स्तंभ या रीढ़ की हड्डी वाले जंतु कशेरुकियों की श्रेणी में आते हैं, जैसे कि आपके स्तनधारी हो गए, पक्षी, मछली, सरीसृप और उभयचर जो हैं वो शामिल होते हैं। अब देखो सबसे इम्पोर्टेंट पैरामीटर जो होता है यहाँ पर, देखो पहले हम देखते हैं क्या होता है। हम्म तो अब बताओ जो एनिमल्स होते हैं, ठीक है, जो एनिमल्स होते हैं वो कैसे कैसे क्लासिफाई किए जाते हैं, एनिमल्स को आप कैसे कैसे जो है वो क्लासिफाई करते हो। सबसे पहले आपने बोला वर्टिब्रेट्स हैं या फिर आपके इनवर्टिब्रेट्स हैं, है ना।
अब ये देखो आप, जितने भी आपके लोअर लेवल का क्लासिफिकेशन है, फॉर एग्जाम्पल आपका हो गया इकाइनोडर्मेटा, जैसे कि स्टारफिश, है ना, इकाइनोडर्मेटा हो गया आपका जैसे कि स्टारफिश, ये कैसे हो गए, ये आपके इनवर्टिब्रेट्स हो गए, ठीक है। फिर आपके आ जाते हैं इंसेक्ट्स, ठीक है, जैसे कि हो गया आपका जो नाइडीरिया होता है, ठीक है, सिलेंट्रेटा, और क्या होते हैं आपके पॉरीफेरा, जो आपके स्पॉन्जेस वगैरह होते हैं, ये सारे कैसे होते हैं आपके इनवर्टिब्रेट्स होते हैं, इनके पास वर्टिब्रल कॉलम नहीं होता है। तो वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट नहीं होने की वजह से आपको इन इन ये जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको आप इनवर्टिब्रेट्स कह देते हो। फिर जब आप वर्टिब्रल कॉलम वाली कैटेगरी में आते हो तो उसमें आ जाते हैं आपके बर्ड्स, यानी कि कौन सा फाइलम होता है, एवीज होता है, ठीक है। फिर होता है आपका क्या, एम्फीबियंस, है ना, एम्फीबियंस हो गए आपके, ठीक है, रेप्टाइल्स हो गए, और आपके हो गए मैमल्स, है ना। तो ये जो होते हैं ये आपके हो जाते हैं वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट होने की वजह से, इनको आप क्या कहते हो, वर्टिब्रेट्स करते हो। वाह वाह, सही बात है, क्या बात बोली है अजय भार्गव जी ने, बहुत अच्छी बात कही है। छोटी सी ज़िंदगी है, हर बात से खुश रहो, जो चेहरा आज पास ना हो उसकी आवाज़ में खुश रहो, कोई रूठा हो आपसे उसके अंदाज से खुश रहो, जो आ, जो लौट के नहीं आने वाली उनकी याद में खुश रहो, कल किसने देखा है अपने आज में खुश रहो। वाह क्या बात है, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी चीज़ बोली, गुड, वेरी नाइस, एक्सेलेंट। सब लोग जो है वो अजय के लिए जो है वो तालियां, वेरी नाइस, यस। चलो अब हम देख लेते हैं बॉडी टेम्परेचर के हिसाब से किस तरह से जो है वो एनिमल्स को जो है वो बांटा गया। आप सब भी एनिमल ही हो, हम सब जानवर हैं क्योंकि हम मैमल्स हैं, है ना, तो हम सब भी जानवर हैं, एनिमल की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। तो हम हमारे बॉडी टेम्परेचर के हिसाब से हमें कहाँ किस तरह से क्लासीफाई किया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले होते हैं आपके वार्म ब्लडेड एनिमल्स, यानी कि होम्योथर्मिक, ठीक है, होमोथर्मिक ये हो गया। दूसरे होते हैं आपके पोइकिलोथर्मिक, यानी कि कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स, ठीक है। तो देखो भाई, गर्म रक्त वाले जानवर और होते हैं आपके ठंडे खून वाले जानवर, ठीक है। इनकी स्पेशलिटी क्या है, तो देखो जो वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं वो अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट कर सकते हैं, जैसे कि मैमल्स एंड बर्ड्स, यानी कि जैसे कि हम मैमल्स में कौन आ गया, ह्यूमंस आ गए, है ना, ह्यूमंस आ गए मैमल्स में, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, अपनी बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हैं। कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, देखो फॉर एग्जाम्पल ये बताओ, जब ठंडी आती है, ठीक है, जब ठंडी आती है तो आपने ये चीज़ जो है वो गौर की होगी कि आपके हाथ जो होते हैं, हाथ उंगलियां ठंडी रहती है, नाक ठंडी रहती है, लोगों के कान ठंडे हो जाते हैं, जो टोज होते हैं आपके, है ना, वो जो है वो ठंडे हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है, इसका रीज़न बताओ, इसका रीज़न बताओ। साइंस भी आप लोगों को पढ़ना है, ये बहुत ही बेसिक साइंस है। इसमें क्या रीज़न होता है, क्यों ऐसा होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारी जो नसें होती हैं, ठीक है, हमारी जो वेन्स होती हैं वो क्या होती हैं, वो सिकुड़ जाती हैं, ठीक है, वो पतली हो जाती हैं और जो ब्लड फ्लो है, ठीक है, जो आपका ब्लड फ्लो है वो आपके जो एक्सट्रीम एक्सट्रीम बॉडी पार्ट्स है वहाँ पर कम होता है और जो आपकी पूरी जो मेन बॉडी पार्ट है वहाँ पर ब्लड जो है वो ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसको हम जो कहते हैं, जो वीन्स को सिकुड़ना को क्या कहते हैं, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन। क्या कहते हैं? वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन कहते हैं, ठीक है। अब जब ये वीन्स सिकुड़ जाती हैं तो जो आपका ब्लड है वो आपकी बॉडी में ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योर रहता है और आपके जो ठंडे पार्ट हैं, जो ओपन पार्ट हैं, जहाँ से आपको ठंड लग सकती है, वहाँ पर जो है वो कम हो जाते हैं। सो, एक तरह का आपकी बॉडी का मैकेनिज्म है आपकी बॉडी को वार्म रखने का, बाय कीपिंग these extremities, आपके हाथ, पैर, नाक, ये सब ठंडे रखने के का ये जो आपकी बॉडी का मैकेनिज्म है जो आपका बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल करता है, ठीक है। तो आपकी बॉडी जो है वो ठंडे और गर्म जगह पे जब आप जाते हो तो उस हिसाब से क्या हो जाती है, एडजस्ट कर लेती है अपने आप को, ठीक है। So that is the reason कि आप जो मैमल्स होते हैं यानी ह्यूमंस होते हैं वो वार्म ब्लडेड होते हैं, ठीक है। अगर आप कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स की बात करो तो जैसे कि रेप्टाइल्स हो गए आपके, फिशेस हो गए, एम्फीबियंस हो गए, इंसेक्ट्स हो गए, ये सारे कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं क्योंकि ये अपनी बॉडी की टेम्परेचर को एनवायरनमेंट के चेंज होने से अडेप्ट नहीं कर पाते। इसीलिए ये बताओ, जो लिजर्ड होती है यानी जो छिपकली होती है वो क्या होता है, विंटर सीजन में हाइबरनेशन में चली जाती है, है ना, सोने चले जाते हैं। हाइबरनेशन मतलब क्या होता है, विंटर स्लीप, ठीक है। वो विंटर्स में क्या होता है, वो सोने चले जाते हैं, वो छिप जाते हैं क्योंकि उनकी बॉडी जो है वो टेम्परेचर, जो ठंडा टेम्परेचर है उसके हिसाब से खुद को रेगुलेट नहीं कर पाती है। तो अपने आप को बचाने के लिए वो क्या करते हैं, हाइबरनेशन में जाते हैं यानी विंटर स्लीप में चले जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका रीज़न होता है कि कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स जो होते हैं वो अपना बॉडी टेम्परेचर खुद से कंट्रोल नहीं कर पाते। जो वार्म ब्लडेड होते हैं जैसे कि हम हम क्या होता है, जैसे जैसे एनवायरनमेंट चेंज होता है, ठंडी या गर्मी, उसके हिसाब से अपनी बॉडी को अडेप्ट कर लेते हैं। जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो हमारी बॉडी से बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है। वो स्वेटिंग क्या होती है, एक तरह का नेचुरल कूलिंग मैकेनिज्म है, आप, आपकी बॉडी को कूल रखने का मैकेनिज्म है, आपके बॉडी को के टेम्परेचर को कंट्रोल रखने का मैकेनिज्म होता है, ठीक है। यस, वेरी गुड। तो देखो ये हो गया आपका, ठीक है। मछली, उभयचर और कीड़े जैसे जानवर ठंडे खून वाले जानवर हैं क्योंकि वे पृथ्वी पर रहने वाले सभी प्रकार के जानवरों के शरीर के तापमान को नियंत्रित करने में असमर्थ हैं, ठीक है, जिसमें कि इंसेक्ट सबसे ज़्यादा हैं, ठीक है। हाँ, अब देखो जो फूड हैबिट होती है, यानी कि आप क्या खाते हो उस हिसाब से भी जो है वो एनिमल्स को हमने क्लासिफाई किया है। क्या क्लासिफिकेशन है? हाँ जी, रेप्टाइल्स का क्या मतलब होता है? रेप्टाइल्स का मतलब क्या होता है? रेप्टाइल्स का मतलब होता है वो ऑर्गेनिज्म जो क्रॉल करते हैं। क्रॉल मतलब रेंगते हैं, ठीक है। रेंगने वाले जानवरों को आप क्या कहते हो? रेप्टाइल कहते हो। और उनकी बॉडी पे क्या होते हैं? स्केल्स होते हैं, स्केली बॉडी होती है। तो ये कैरेक्टरिस्टिक होता है आपके रेप्टाइल्स का। एम्फीबियंस का क्या कैरेक्टरिस्टिक होता है? एम्फीबियंस का क्या कैरेक्टरिस्टिक होता है? ये दो तरह की लाइफ जीते हैं, पानी में भी रहते हैं और लैंड पे भी रहते हैं, ठीक है, वाटर में भी और लैंड पे भी। फॉर एग्जाम्पल आपका मेंढक यानी कि फ्रॉग जो है वो आपका एम्फीबियन है, ठीक है। तो वो पानी में भी रहता है और कहाँ रहता है? वो लैंड पे भी रहता है, ठीक है। तो पृथ्वी में भी रहता है और पानी में भी रहता है, इसलिए आप एम्फीबियन का मतलब ही होता है, एम्फी मतलब बायोस मतलब दो, एम्फी मतलब लाइफ, तो दो तरह की लाइफ जीने वाले जो होते हैं उनको आप एम्फीबियंस कहते हो, ठीक है। फिश वगैरह को आप क्या कहते हो? पाइसीज कहते हो, ठीक है। बर्ड्स को आप क्या कहते हो? एवीज कहते हो, है ना। और मैमल्स में भी बहुत सारी कैटेगरी है, जैसे एप्स की कैटेगरी है, रॉडेंट्स की कैटेगरी है, आ, हम जो है होमोसेपियंस हैं, तो ये सारे जो डिफरेंट डिफरेंट मैमल्स की कैटेगरी में आ जाते हैं, ये सारे ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ठीक है। हाँ जी, शक्तिमान एम्फीबियन है, Gangadharan Shaktimaan, good, nice Ganesh, nice example to remember, ठीक है, यस। उसके बाद अगर हम फूड हैबिट्स के बारे में देखें तो फूड हैबिट्स के बेसिस पे भी आप एनिमल्स को क्लासिफाई कर सकते हैं। सबसे पहले हैं आपके कार्निवोर्स। कार्निवोर्स वो होते हैं जो कि ग्रीन प्लांट्स भी खाते हैं, मतलब प्लांट्स को भी खाते हैं और एनिमल्स को भी जो है वो खाते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम, तो आप जो हो वो आप पनीर भी खा रहे हो, आप पनीर टिक्का भी खा रहे हो और आप चिकन टिक्का भी खा रहे हो, ठीक है। आप जो है वो कढ़ाई पनीर भी खा रहे हो और मटन ग्रेवी भी खा रहे हो, तो आप कैसे हो गए? आप हो गए, सॉरी, आप हो गए ओमनीवोर, सॉरी सॉरी सॉरी, वो ओमनीवोर का एग्जाम्पल हो गया। कार्निवोर वो होते हैं जो सिर्फ एनिमल्स पे फीड करते हैं, सॉरी my mistake. तो एनिमल्स जो कि दूसरे एनिमल्स को खाते हैं, दूसरे एनिमल्स का मांस खाते हैं, उनको आप क्या कहते हो? कार्निवोर कहते हो। जैसे कि आपका टाइगर हो गया, शार्क हो गई, लायन हो गया, ठीक है।
ईगल हो गया, वल्चर हो गया, ये सारे जो होते हैं आपके कार्निवोर्स होते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, इनकी जो स्पेशलिटी होती है वो क्या होती है, इनका जो केनाइन होता है, जो केनाइन्स होते हैं यानी कि ये वाली जो दांत होती है ये, ठीक है, ये बहुत शार्प होता है, ठीक है। Canines are very sharp. क्यों शार्प होता है? क्योंकि इससे जो होता है वो अपने फ्लेश को, ठीक है, जो मांस है उसको टीयर करते हैं, ठीक है। तो वो टीयरिंग के लिए आपका जो उनका जो टीथ होता है वो उस तरह से बनाया जाता है। और उनके जो मोलर्स होते हैं, ठीक है, देखो they have strong guiding grinding teeth, है ना। तो जो उनके मोलर्स होते हैं, प्री मोलर्स होते हैं, वो भी कैसे होते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मोलर्स और प्री मोलर्स होते हैं जो बैक में होते हैं आपके दांत, क्योंकि उनको चबाना भी होता है और टीयर भी करना होता है, ठीक है। सो कैनाइंस भी उनकी शार्प होती हैं और उनका जो ग्राइंडिंग मैकेनिज्म यानी मोलर्स और प्रीमोलर्स जो होते हैं दांत के, वो भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, ठीक है। फिर आते हैं हर्बीवोर्स पे। हर्बीवोर्स कौन होते हैं? वो एनिमल्स जो कि सिर्फ प्लांट्स और लीफी मटेरियल्स ही खाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हो गया आपका रैबिट हो गया, काऊ हो गया, एलिफेंट हो गया, ठीक है। इनके पास कैसे दांत होते हैं? Sharp flat and broad front teeth, यानी कि इनके जो इंसाइजर्स होते हैं, ये वाले दांत कैसे होते हैं आपके? इंसाइजर, क्या कहते हैं आप इनको? इंसाइजर्स कहते हो, ठीक है। ये कैसे होते हैं? बहुत फैले होते हैं, ब्रॉड होते हैं, और कैसे होते हैं? ये शार्प होते हैं और फ्लैट होते हैं, ठीक है, क्योंकि इनको क्या करना है, आगे से जो है वो चीज़ें उठा करके फिर चबा करके खानी है, ठीक है। उसके बाद they have sharp front teeth to pluck and bite leaves of plants. अब उनका जो फ्रंट टीथ है यानी इंसाइजर्स जो हैं वो बहुत शार्प होते हैं ताकि वो जो लीव्स हैं उनको प्लक करके खा सके, क्योंकि वो हाथ से तो खाएंगे नहीं आपकी तरह, मुंह से ही खाएंगे डायरेक्टली, है ना, इस वजह से, ठीक है। इनके पास भी जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मोलर्स और प्री मोलर्स होते हैं, क्योंकि इनको क्या होता है, इनको च्यू करके खाना होता है फूड फूड को। ओमनीवोर्स कैसे होते हैं? वो जो कि मांस भी खाते हैं और प्लांट्स भी खाते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल डॉग हो गया, कैट हो गई हो गई, ठीक है ना ना। उसके बाद क्या हो गया आपका, ह्यूमंस हो गए, और कौन हो गया, क्रो हो गया, ठीक है, रैट हो गया, ठीक है। तो ये सारे जो होते हैं वो कैसे होते हैं आपके, वो होते हैं आपके ओमनीवोर्स, जो सब कुछ खाते हैं। यस, वेरी गुड। तो ये देखो भाई, मांसाहारी वे जानवर जो मांस के दूसरे जा, जो दूसरे जानवर के मांस को खाते हैं, जैसे कि शेर, बाघ, शार्क, व्हेल, चील, गिद्ध। इनके जो आ, दांत होते हैं वो तेज़ होते हैं, नुकीले होते हैं और घुमावदार होते हैं। और इनके जो मुंह के पिछले हिस्से के मौजूद दांत होते हैं वो भी जो है वो बहुत ज़्यादा मेंटेन्ड होते हैं, स्ट्रॉन्ग होते हैं। शाकाहारी वो हैं जो पौधे और पत्तेदार पदार्थों को खाते हैं, ठीक है, जैसे हाथी, गाय, खरगोश आदि शाकाहारी जीवों के सामने के दांत जो है वो नुकीले होते हैं और चौड़े दांत होते हैं, ठीक है, ताकि उनके जो पौधे की पत्तियां हैं उनको तोड़ने और काटने में उनको सहायता मिल सके, ठीक है। उसके बाद सर्वाहारी वो होते हैं जो हर तरह का खाना खाते हैं, मतलब मांस भी खाते हैं और प्लांट्स को भी खाते हैं, ठीक है, यस। उसके बाद हम देख लेते हैं कुछ अलग तरह के एनिमल्स। एक होते हैं आपके नॉवर्स और एक होते हैं आपके स्वॉलोइंग। स्वॉलो करने का क्या मतलब होता है? निगलना, ठीक है। तो एक तो वो होते हैं जो डायरेक्टली निगल जाते हैं खाने को, ठीक है, यानी वो कूचते नहीं हैं। बताओ कौन से होते हैं निगलने वाले, फटाफट बताओ निगलने वाले कौन से होते हैं जो, जो है जो बाइट नहीं करते हैं, कूचते नहीं हैं अपने खाने को, सीधा का सीधा क्या करते हैं, निगल जाते हैं। कौन से जानवर होते हैं वो? फटाफट से कमेंट करके बता दो कौन से जानवर होते हैं। सबसे अच्छा एग्जाम्पल तो आपके घरों में ही मौजूद है, छिपकली, ठीक है, हाउस लिजर्ड। अगर आप लिजर्ड को देखो तो लिजर्ड भी क्या करती है, वो भी कूचते नहीं है खाने को, सीधा का सीधा निगल जाते हैं। स्नेक, यस वेरी गुड, है ना। तो ये क्या करते हैं कि कुछ जानवर सीधे अपना भोजन लेते हैं, उन्हें चबाने कुतरने की आवश्यकता उन्हें महसूस नहीं होती है। खाने की इस आदत को सीधे निगलने की आदत कहते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल क्या हो गया आपका, स्नेक और लिजर्ड हो गई। कुतरने वाले जानवर कौन है? इन जान ये जानवर कुतरते क्यों हैं, क्यों कुतरते हैं? जैसे चूहा हो गया आपका, खरगोश हो गया, ठीक है। और क्यों ऐसा करते हैं, क्यों गिलहरी हो गई, क्यों ऐसे करते हैं? क्योंकि इनके जो आगे वाले दांत हैं वो हमेशा बढ़ते रहते हैं, तो उसको घिसने के लिए, अगर वो घिसेंगे नहीं तो क्या हो जाएगा, वो जो ऊपर के दांत हैं वो नीचे की तरफ आएंगे और उनकी डेथ हो सकती है। सो, इसलिए वो क्या करते हैं, हमेशा जो है अपने कुतरने वाली हैबिट से निबल करते रहते हैं खाने को। और आप देखोगे बहुत नटोरियस होते हैं, क्योंकि कुछ भी जो भी चीज़ मिलती है चूहे काट देते हैं, कुतर देते हैं। क्यों? क्योंकि एक्चुअली उनको अपने दांतों को जो है वो घिसना होता है, ठीक है। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो उनकी डेथ हो जाएगी। इन जानवरों के दांत लंबे होते रहते हैं, ठीक है, इनके दांत बढ़ते हैं। अब उन दांत को, वो दांत बढ़े ना और वो जो है वो उसकी कटिंग कर सके, तो नेचुरली कैसे कटिंग करते हैं, वो कुतरते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो कठोर खाद्य पदार्थों को कुतरने के लिए लंबे दांतों की जोड़ी का उपयोग किया जाता है। यह आमतौर पर स्तनधारियों के कृंतक परिवार में मौजूद होता है, ठीक है, यानी मैमल्स होते हैं ये सारे, है ना। जैसे कि खरगोश, गिलहरी। लगातार कुतरने के कारण दांत बहुत लंबे नहीं होते हैं लगातार बढ़ने के बावजूद, क्योंकि उनके दांत जो है वो बढ़ते रहते हैं, इस वजह से उन्हें कुतरना पड़ता है, ठीक है। रॉडेंट फैमिली, अभी मैंने आपको बताया भी था, रॉडेंट्स क्या होते हैं, मैमल्स होते हैं, ठीक है।
ये भी मैमल्स होते हैं और इनका क्या काम होता है, ये हमेशा कुछ ना कुछ कुतरते रहते हैं क्योंकि इनके दांत आगे वाले लंबे होते रहते हैं, ठीक है। So these animals have long teeth, जो कि लॉन्ग होता ही रहता है, ठीक है। इनके टीथ क्या करते हैं, ग्रो करते रहते हैं। So pair of long teeth are use to gnaw on hard food, यानी कि कुतरने के लिए यूज होते हैं। It is commonly present in rodent family of mammals, example rabbit and squirrel, यानी कि रैबिट हो गया आपका, खरगोश हो गया, गिलहरी हो गई, चूहे हो गए, ये सारे जो हैं वो रॉडेंट्स कहे जाते हैं, ठीक है। Due to continuous growing teeth does not become very long in spite of the continuous growth, क्योंकि इनके जो दांत है वो कंटिन्यूसली ग्रो करते रहते हैं, इस वजह से इन्हें चीज़ों को कुतरना ही पड़ता है, इनकी मजबूरी होती है कुतरना, ठीक है। यस, तो अगली बार अगर आपके घरों में चूहे जो है वो नुकसान करें तो समझ जाना कि वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो सबको जो है वो क्या करना होता है, अडेप्ट करना होता है भाई, सबको अडेप्ट करना है, सबको जिंदा रहना है, कोई मरना थोड़ी चाहता है, कौन मरना चाहेगा। चूहा ये सोचेगा कि अरे बेचारे, अ, ह्यूमंस, अ, बड़ी दिक्कत हो रही है उन्हें मेरी वजह से, मैंने, अ, जो है वो, अ, गणेश के कपड़े काट दिए, बुक्स काट दी, है ना, ऐसा वो सॉरी तो फील करेगा नहीं क्योंकि उसको तो ज़िंदा रहना है, उसके पास तो यही तरीका है ज़िंदा रहने का, तो वो तो चीज़ें ढूंढ कर कुतरेगा ही, है ना। अब आप किस तरह से चीज़ों को बचाते हो वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो अगली बार अगर आपको गुस्सा आए चूहे पे तो ये मत सोचना कि, अ, उसने जो है बदमाशी की है, वो भगवान ने उसको वैसा बना करके भेजा है, तो वो क्या करे। अब दांत को तो घिसाई करनी पड़ेगी, है ना। डेंटिस्ट के पास तो जा नहीं सकता, उसके पास इतने पैसे तो है नहीं कि गया मस्त डेंटिस्ट के पास लेटा और घिसाई कर ली दांतों की, है ना। उसको तो कुतर के ही करना है, नेचुरली ही करना है। वो लोग अभी इतने इवॉल्व नहीं हुए ना ह्यूमंस की तरह। हाँ, तो ये जो है वो रीज़न हो गया आपका, ठीक है। यस, चलो जी, thank you very much for watching this session. I hope you like the classification of animals that we did over here. अगर इससे कोई क्वेश्चन आता है तो I hope कि आप गलत नहीं करोगे। काफ़ी इन्फॉर्मेटिव सेशन था, शॉर्ट एंड क्रिस्प, क्रिस्प तरीके से मैंने आपको चीज़ें जो है वो डिलीवर करवा दी हैं। रोज़ शाम को 5 बजे इसी तरह मेरी क्लास होती रहती है। जुड़ जाएं मुझसे, क्लास, क्लासेस रोज़ करें, शेयर कर दें, लाइक कर दें सेशन को और सब्सक्राइब कर लें चैनल को। चलो thank you very much, I will see you all again tomorrow in my next class. देखते हैं कल जो है वो क्या पढ़ने वाले हैं हम। चलो thank you very much, bye bye and everyone take care.